काव पाध्या सुना है पाणेदी फिर दर्म संचत के अध्र चुल लिये गए अरे जिन संत महंतों को काम ना धाम वही उनको आगे किये हुए हैं और अमारी उमें डंडा दिये हुए हैं अब सादु संतों के मुझ कौन लगे अब पाणे पंडों को जीने नहीं देंगे एक तरह वारक्षन बामनों को मार रहा है दूसरी तरह धर्मनात पड़वा अरे ऐ अधर्म को जितना खत्रा विदेशियों से नहीं है उतना सुदेशी बामनों से हैं तो देखिए कैसा गर उससे चला आ रहा हर महादेव पाने जी बदाईयों पाने जी गुरूर द्रम्मा गुरूर विश्म गुरूर देवर महें शुगत रार महादेव आरा रार महादेव So pay attention to this Assi Ghaad, the famous Ghaad. You know Lord Rama, the great Rama, the son of Dashrata, brother of Lakshmana and Bharata, husband of Sita, who killed Ravana. His life story book written by Tulsi Dasa. This Ghaad has finished his career here. He wrote a book of big Ramcharit Manas. So this is a Ghaad, holy Ganga, people come here, they take bath, remove sin from their body, so make sin, take bath in his holy water. You can see this Pandas, the great Pandas, Sanyasi, Sadoos under there. Om Keshwai Namah. What we say here, What you enjoy here, you enjoy nowhere. Now see there, how wonderful India. We team city. If not, President, some people will suffer right now. नहीं दोगे साले गंगा में पाप भी धोएंगे और पिछवाडा भी और बोलेंगे जै गंगा मैया पर चावानी या ठनी लेके तुम छोड़ भी तो देते हो मुफ्त में कौन सा काम होता है इस देश में अरे करेप्शन तो हमारा नेशनल कैरेक्टर बन गया है और तुम य देखो वही राजनी पेला है जाए ना पिलाना है तो ना पिलाओ भोशड़ी के लेकिन एक बात जान लो असी पे कहीं लोक्तंत्र है तो है पप्पू की दुकान पे इस देश में दो ही संसद है एक दिल्ली में और दूसरी पप्पू की दुकान में आना है तो आओ और नह वी सम्मेल नहीं होने दिंगे कहते हैं अश्लील है फुवर है गंडा है अगर इसे करना हो तो सहर के बाहर जाओ गंडा के उस पार जहां कोई न सुने अगर हुआ तो गोली चल जाएगी लासे भिज जाएगी पोरा दसंपोड़ा सुनो हमारी बात और जाके कैदो अपने संस सब्सक्रत के रक्षकों से जो भाशा में गाली गंडगी और नजाने क्या क्या देखते हैं असी के लोग नचूतिया कहते हैं और तुम लोग उल्टी गंगा बाहरे हो अरे हरल महादेर के साथ भौसड़ी के का नारा तो काशी का सारोजनी कभी वाद हो वह यह आप लोगों के लिए न दोनों में कोई फर्क है की नहीं है ना पहला जरा जोड़ लगा कर बोलना पड़ता है दूसरा चाह में चाय अप यहां बिले से तूट पड़ता है और भौसड़ी के जिसे तुम गाली समझते हो वह अस्ती की राश्रभाशा है और एक बात बताओ बिना गाली के यहां प्यार और आशिरवाद का लेंदेन होता है क्या और सुन लो राजकिशोर जिसने अपनी मां का दूत या हो वह हमारे सामने आवे और रोक के दिखादे हो लेगा कविसमेलन यह गया सिंग प्राचार अरिशंद्र कालेज अपनी जान दे देगा लेकिन काशी के परंपरे को तूटने नहीं देगा ए राधिस्याम अरे धर्मनास पढ़वा के अध्धक्ष बनने की खुशी में चलो सबको चाह हुए। कोई अपनी जगाशनी हिलेगा शर्मा जी सिर देख रहो है मेरा खलवाट खोपड़ी पर एक भी बाल नहीं है तुमारे डंडे का बार इसके उपर भरपूर पड़ेगा मार सको तो मार लो मगर भोस्डी के शर्मा तुम दाशी की परंपर और संस्कति को बदलना चाहते हो तुम्हारी हैस्यती क्या है जो तुम हजारों हजार साथ से चली आ रिक आशी की संस्कति और परंपरा को बदल सको तुम्हारे जैसे पता नहीं कितने दरोगा दरोगी आये और गये मगर काशी की संस्कत्व परंपरा कायम है और कायम रहेगी अंग्रेजी कंगोट पर बैठ कर जाड़ा करने वाले शर्मा तुम क्या जनो कि फांग का संबंद दिविनिप्टान से है दिविनिप्टान का संबंद तन और मन से है तन और मन का संबंद मानवस्तित्व से है ने लुखो को नचा कहो हार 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 यह परणा कि यह लोग धार में को नाथ प्रालाए में आख लो छार हार आऊ सब ठीक भाई नहीं हार राम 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 कैसी हुस आवित्रा भाई मि आव राम दे कहां से सांदी हो इता है सुभे सुभे काम छुड़के तुम्हारी सेवा करें हम है जा जा के कपड़े पहना अभी तक ऐसी खड़े हो हम चलो जा जा के छट पे खेलो जा जा चलो चट पे खेलते हैं और कहो रामदे का कहें सभी तुरा बहिनी तुम तो देखी रही हो महंगाई कितनी बढ़ गई है खाने वाले पांचमू और कमाने वाला एक कंपटीशन भी कितना बढ़ गया है मलाहों को आजकल मिलता ही क्या है घाट घाट पर सेर कराने का ठीक ठाक पैसा मांगो तो कहते हैं लूट रहे हैं तीर्थी यात्रियों को पर विदेशी यात्री तो दिल खोल कर दे रहे हैं महले के मलाग खटिक और कर क्या रहें लूट ही तो रहें विदेशियों को कोठरियां किराय पर दे दे कर तुम भी एक किरायदा रख लो राम्रे जैसे राम्धन मला ने एक अंग्रेजन को रखा है अरे इन अंग्रेज और तुन को तुम नहीं जानती बहना बड़ी वो हो कमिंग यू बड़ एंट्री लेटर लेड़ी इस बिजी इन डेली पुजा राइट कम आविल शो यू मंगी गौद टेंपल यू जब ते को कर में गुसने के बहाने टूंदा रहता है यह रास्ते में मिलो तो ऐसे कूता है जिसे का जाए गाम को का बाद कर रहे हैं पाने सूरत चड़ाया है पर अभी तक जजमान नहीं आया चकाचक उपादिया जी देने वाला उपर वाला जजमान क्या देगा भूस डीके देने वाला तुमारे सामने खड़ाया पाणे भूले नात को तो छोड़ दो कोई और रूप बनाओ और कमाओ बहुत चको मत तुम भी उसी का दियावा खाते हो और मैं भी कोई है यहाँ जो भूले नात का रूप ना हो चलो अब शीशा दो अब चंदन भी देदो देख नहीं रहे हो गर्मी से चंदन पिखल रहा है तो अपना सेंगार पटार साथ में लेकर चला करो मुफत में थोड़ा ही मिलता है चंदन दिन रात शीवलिंग पर चंदन लगाते रहते हो और हम साक्षात मांग रहे हैं तो दुनियादारी सिखा किसी जंडू ने हमारा सामान नचुरा लिया होता तो हम तुमारे घाट पर दिखते भी नहीं नाशो तुमारा अच्छो भाही सुभा बड़ा गोला लेली हो का चलो भागो यहां से मैं काशी काशी का दिवाशी और तू काशी का प्रवाशी कहता है भागो यहां से एक दीन जब यही खुष्यदू वहनतर प्रता चलेगा Excuse me, excuse me. Welcome to Kashi. Namaste. photo with lord Shiva? Yeah please. Come. Wait. Photo with lord Shiva, hundred rupees. विद होली गंगा वॉटर टू हंडड़ है क्या है गुरू हमारा यहां कुछ हो नहीं रहा है वो बिल्लू बंबी जा के बच्चन के बाल काट रहा है और हम यहां ठेले वाले किरानिय और पंडे परोहतों के और वो भी सिर्फ सोमार को जब असी चोरा है के दूसरे हर कलून बंध होते हैं हाँ गुरू हमें अपने साल लगा लीजे अब तुम से कितनी बार कहें कि अपना बुरिया विस्तर बांधो जाकर घाट पर वैठो देशियों से मेल जोल बढ़ा उनकी जरूतों को समझो तब है न कुछ होगा अब घाट पर दाढ़ी मोज बनाने वा हम एक कोट्री उठाना चाहते हैं पर कोई ठीक सा किराधा मिले तो स्वदेशी या विदेशी स्वदेशी बच्चा के चन्ना हो तो बैतर है ठीक है सुचते हैं आगी कमिशन डबल लेगा अब फैलो मत असी पर एक तुमी नहीं हो देखो आपने हो इसलिए कह रहे हैं अनी गुरू के बढलें से हम घात कर बाइचता गे अब तुमी सारा हो तुम हमारा ध्यान रखो हम Tumhara ध्यान रखेंगगे बाकी सभा हम सिखा देंगे Uhh-hello-excuse me, Sir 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 Sir, MAM Boat ride jair ride No... Yeah सबहल के रहना यह महला असी है, बहर सड़ी के, यहां शंकराचार को भी चुनोती दे देते हैं साले, जी भीया, चौबे जी, लसुन प्याच, मास मचली तो नहीं खाते हैं, जी, खाना तो दूर, हम तो छूते भी नहीं, याद रखिए, इस महले में मलेच्छों के लिए अब देखो, और देखो धर्म के मामले में तुम चुपी रहो जी, जा, भीदर जाओ, क्या बात है पांडे जी, क्या बात है, बुलाओ महले के सभी ब्राह्मनों को, और पूछो कि जिस महले में कोई ब्राह्मन लसुन प्याज नहीं खाता, वहां हटी कहां से आई, हटी, पांडे खोरा मचा रहा है, उसका अफमार कर रहे हैं ये साले, बारे जारे हैं मास मच्छी के बिना, तो कहीं और रहो, कितने बाहर तुम से कहा कि हट्डिया दूर भेक कर आया कर, पर तुमों की सुनते ही नहीं हो, किसका किराईदार है, बलाओ सभी किराईदारों को, ओए लोंडे, रंग मंचमा, तुम चौबे के किराईदार हो ना, हाँ पांडे जी, याद हो ना, नहीं, ठाकु रहे हैं, तब तो खूब मास मच्छी खाते होगे, मास मच्छी खाने वाले को, हम कोट्री कैसे दे देंगे पांडे जी, तो फिर ये हड़ी कहां से आई, ये मुर्गे की है या चुहे की, ये चुहे की लग रही है तुमको, आप मुर्गा खाते हैं क्या, देखो, कैसी बात कर रहे हैं ये लोंडा, हम खाते नहीं तो जानते भी नहीं क्या, ये सूखी लगड़ी के दर एकदम चुहा है, ये चील गिद बास कोवे नजाने कहा कहा से लाते हैं, खाकर ये गिराते हैं, कई बार हमने ऐसे एडिया यहां बहां देखी हैं, पंडे जी, चील कववे को उड़ाने के लिए महले के किसी आदमी को पैठा द तो, चलो फुटो यहां से, जरूरी था लड़ना, अब तुम मत शुरू हो जाओ, क्यों न शुरू हो, लड़े आप, और गली महले की पड़ाइनों के ताने सुने हम, अरे शंकराचारे हैं क्या आप, खुद चैन से जी और दूसरों को चैन से जीने दो, खाने दो अगर क कोई गुमशुदा है, जी, लड़की है, जी भाग गई है, एक लड़के के साथ, क्या नाम है लड़की का, जी, गंगा, दस दिनों के भीदर, लड़की वापस आजाएगी, रोज संकर मोचन का, दर्शन करें, जी, दक्षण कितने पाने जी, जैसे जज्जमान की शक्ति है, लो, जज्जमान दे गया है, सिर्फ गया रहा, मूँ खोल के मांग नहीं सकते थे क्या, क्या होता है आज के जमाने में 11 रुपे में, वो सिडी का, दक्षिना दे गया है कि दान, रिश्वत दे गया है क्या, सावित्री, सावित्री, बहुत लोग पाप करवाता है, हाँ, मैं लोभी, पापी, मूरक और नजाने क्या क्या हूँ, आप से तो कुछ कहना ही बेकार है, बनारस इस शीडिया योगा और भोगा, साइथ जज़या दोगाफ और प्रानी एंड नजा है,aten भोगाफ योगा चार्या, तांत्रीका चार्या, मौनी बाबा, वान मिनिट बाबा, बामीनिट बाबा, श्लेट बाबा, डेड़ बाबा, और नन ताइब्स का बाबा आज, मैं भूस्मार के विए बूस्मार को अभदा को अंद्य सथ following बूस्मार के शीख भूसमेश funçãoत सतरै सिदे सिदे कैशो नहीं लिख सकते थि अंदया कि त रूना कि ञलको मत आब हिए इंदिया इन में ज्रेक चेंद अपनी जडों सो कटा हूं। अच्छा। India is cut off from its roots. India is आत्मी विस्मृत. How does he see India? A decade from now. आज से दस साल के बाद का इंडिया कैसा होगा बाबा? Bazaar. Market. Free market, open market, what market? मुफ्त बजार, खुला बजार, कैसा बजार बबाबा? नारंगी, सेव, बेर ओरंज, आपल बेरीज सेल फोन, लाप्टॉप, कम्प्यूटर्स सोचेगा कम बोलेगा ज्यादा इंडिया इंडिया विल थिंक लेस, स्पीक मोर इंडिया कट ओफ प्रम इट्स रूट्स, विल स्पीक मोर और थिंक लेस, विल ओरंज, आपल बेरीज एक बात कहें पंचांग पत्री के सहारे कब तक जीवन कटेगा? हमारे पिता पर लोक सिधारते समय, यही पत्रा पोथी और घाट की छत्री हमें थमागे थे, अब हम करें तो क्या करें? पात्षाला के बाद विद्ध्यारतियों को संस्कृत पढ़ाएं कहां है संस्कृत पढ़ने वाले? जिनका कोई भविश्य नहीं, आगे नात ना पीछे पगगा, ऐसे चार्चे दीन हिन ब्राह्मन बालकों को गेर गेर कर हम संस्कृत पढ़ा रहे हैं असी पर कितने विदेशी संस्कृत पढ़ने आ रहे हैं? कौन संस्कृत पढ़ रहे हैं? असी यूनिवसिटी है क्या? और कौन संस्कृत पढ़ा रहा है? सब पैसे कमा रहे हैं, सब कोठ्रियों को किराय पर उठाने का चपकर है ये तो हम हला कियो हैं, इसलिए ब्राह्मनों का महला बजा हुआ है, वरना असी के हर घर में पांडे गुरु होते और अंग्रेश चेला चली तो सण्ने दीजे बच्चो को पालिका की पाठशाला में किसने कहा तुमसे कि पालिका की पाठशाला में प्रतिभा नहीं होती बड़े-बड़े विद्वान और नेता पालिका की पाठशाला में पढ़े हैं आपसे तो कुछ कहना ही बेकार अरे कहे के है है और कहे की खटखट साथ तो जाना नहीं कुछ जरह बाहर देखो मरे जा रहे हैं 2400 घंटे सारा कुछ उटाए जा रहे हैं फिर भी चेहरे पे खुशी नहीं यह नहीं है तो वो नहीं है इससे साड़ी तो उससे फ्रॉब इससे फीस तो उससे टिफन इसे टॉनिक तो उसे दवा, कुछ करो तब भी, ना करो तब भी ये दुनिया चल रही है और चलती रहेगी शोभावा मरत्यस्य यदंत कैतत शोभावा मरत्यस्य यदंत कैतत शर्वे इंद्रियानाम जर्यंति तेजह नचिकेता न यम से कहा हे यमराज, ये भोग कल रहेंगे या नहीं, इसका भरोसा नहीं भोग मन्युश्य को कमजोर करते हैं, इसलिए ये घोडे, ये नाच, ये कान, तुम अपने पास ही रहने दो कहा मर रहे थे, आज भी लेट गुर्देव, एक जगा तेरह की पूड़ी खाने गए थे, देखो, एक बात जान लो रोज रोज ना मुंडन होगा, ना चटावर, ना तीज, ना तेरही, इसलिए अपने पर भरोसा रखो थोड़े संस्कृत पर लिख लोगे, तो आत्मा ज्यान पास अकोगे वरना एक पाव आटा, दो आलू, सवा पांच रुपे के सीधे के लिए जजमान को ढूंटे रहना ना साले रोज रोज ग्रह नक्षत्र खराब होँगे, ना रोज रोज जजमान आएंगे नची केता से ही कुछ सीख लो, यमराज, घोड़ा, हाथी, सोना, सुन्दर सुन्दर स्त्रियां दे रहा है, पर वो कहता है कि मुझे ज्ञान दो, कहता है ना वितेन तरपनियों मनुश्य, मनुश्य के धन की प्यास कभी नहीं भुश्दी और एक तुम हो, कि तहरही के भोज और दक्षना के लिए मरे जा रहे हो जो, इस यह फर्स पिक्निक टू बना रहा है नो, अच्छली, सेकंड ओ, फाइंडिंग पीस यह, मोक्षा नो, अच्छली, फाइंडिंग प्लेस यह अमेरिकन देवी घाट पर रहना चाती है तो यह कौन मुश्किल काम है गुरू? भौ सरी के, इतना आसान होता तो आहमी नहीं कर ली होते तरह पता करो, कोई बावन ठाकुर गुमियार अपनी कोठी उठाना चाता है कि अमिशन में तुम्हारा भी इस्ता रहेगा असी भधैनी में कोई ऐसी गली है क्या? जहां कूडा, कुट्टे और किरायदार ना पंचांग और किरायदार ही तो पंड्नों का सहारा है पर जब तक चूतर ना हिलाओगे यहां बैठे-बैठे कैसे पता करोगे? तो किच-किच पानी न मिले, तो किच-किच खाली करने को कहो, तो किच-किच और ऐसे में अगर किरायदार होसयार हुआ तो गई कोठरी या हाँ से फिर लड़ते रहे ये सारी जिन्द की मुकदमा पर हम स्वदेशी नहीं, विदेशी किरायदार के लिए पूछ रहे हैं विदेशी? पर पूरी बावन है, बनारस पर काम कर रही है उठानी है तो बदाए पागल भयो क्या, हम किसी विधर्मी को कोठरी कैसे दे दे? कोठरी तो है हमारे पास, पर उठाएं कैसे? तुम धर्मात पढ़वा को नहीं जानते का? कानी उंगली पराश उठाए गूमते हैं कोई अंग्रेज घर में घुसा नहीं बलवा कर देंगे एकदम संस्कृती के रक्षकों को बुला लेगे फिर कोई धरना देके बैठ जाएगा कोई गले में पत्थर बांग के गंगाजी में डूबने की धमकी देगा हाँ तो आप पांडे जी से आशवराद ले लिजिए मांगने अप भोले नाथ क्या के नहीं देते पांडे जी आशवराद नहीं देंगे क्या? अरे वो बड़ा हरामी है साला ना सुपतस से सिहंसी मुखे प्रवशंती मिरगा सोई हुए शेर के मुँँ में हिरन नहीं गुस्ता से शिकार करना पड़ता है पांडे जी प्रयतने करने से ही कार्य सिद्ध होता है क्यों रहने दे हम विदेशियों को असी पर? अब देखिए क्योंकि असी की हर गली सीधे घाट पर और घाट पर हर मकान की खिड़की सीधी गंगा की ओर खुलती है घर से भार कदम रखो तो गंगा खिड़की से जांको तो गंगा यहीं विदेशियों के आपकी पुतली है और आप उन्हें ये सुख इसलिए देंगे क्योंकि वे आपको किराया देंगे परडे के हिसाब से पाणे जी असी पर वे संस्कृत और हिंदी भी तो पढ़ रहे हैं ना जानता हूँ वे क्या पढ़ रहे हैं पढ़ें और जाएं पर असी के मलाक खटीक और दूसरी जातियां तो उन्हें अपने घरों में रख रही हैं रखें उनकी मर्जी उपाधियाई जी आप भी जानते हैं जबसे ये विदेशी यहां आए हैं घाटो पर क्या हो रहा है और आप चाहते हैं कि जो घाटो पर होटलों में लौजों में हो रहा है वो ही अब असी के ब्रामनों के घरों में भी हो अरे तो हम कौन सा नशेडी गंजडियों को उठा के कोठरी दे रहे हैं कल तक जो बिना गंगा सनान किये आपके आंगर में गुसने नहीं पाते थे वे आज बिना नाहित होए आपके सामने बैठे पढ़ रहे हैं कल आपके चुला चौकी में घूसेंगे आपके बेटेजी वीटियों से मेल जोल बढ़ाएंगे आख मटका करेंगे उसने घाड पर गुमाएंगे ना जाने कहा कहा की सेर करवाईगे आपको चूतिया बनाएंगे तब आप क्या करेंगे तीन महने में हिंदी और छे महने में संस्कृत तब तो हिंदी और संस्कृत को अंतरे राष्टे भाशाओना चाहिए था लोग कहते हैं कि असी पर हम बलवा मचाए रहते हैं भोसडी के दर्म भरश करो तुम और चुप रहे हैं हम खबरदार जो किसी अंग्रेज अंग्रेजन को किरायतार रखा पालागे पांडे जी बाबा भोले नाच से अपने भक्तों का दुख देखा नहीं जा रहा है देखे कैसे अपिदेशी जज्मान बेज रहे हैं चका चक काम की बात करो एक जज्मान शरण चाहती है पिछली बार कितने दिन जेल की हवा काट कर आये थे जेल वो तो पुलिस हमें गलत फैमी में उठा लेगी थी चरस गाजे के साथ कौन पकड़ा गया था एक अबला अंग्रेजिन थी महराज जो जो चरस गाजा हम अपने हाथ में न लेते तो एक अबला थी थी जेल चली जाती जो हम लोग ने हाथ बढ़ा दिया नारी रच्छा के लिए अब किसका कल्यान करना है एक अमरीकन देवी है किसका शिकार है अपने कन्नी गुरु का अरे गुरु होगा तुम्हारे लिए भोसडी के जो किसी अंग्रेज को असी की रह भी दिखाई तो टांगे तुरवा दूँगा असी में रहना है की नहीं भाग एंसे मना कर दिया था अमने अरामी को पर नववा का साहस तो देखिए वन संकरेस साला साबुन भी नी लगाता सा सुरा पानी लगा कर दाड़ी बनाता है खुद है यही ना खुद कमाएगा और ना कमाने देगा अब यह बनकर अपना पांडे पुरान अब जो कुछ करना हमी करना है पालगी गुरू क्या वाद है पांडे जी आज अब आशिरवात नहीं दे रहे है क्यों मलाओ खटिकों के साथ विश्व कल्यान का धंदा बंद कर दिया है क्या अब हमारी भी मजबूरी समझे पांडे जी अब अमेरिकन देवी असी पर नहीं रहेगी तो बनारस को क्या समझेगी और एक बात कान खोल कर सुनदो तुमनी गंगा हमारे लिए रिवर नहीं बैया है हम घाट को पिक्निक स्पॉत और कंगा को स्विंग पूल नहीं होने देंगी अमेरिकन देवी को बनारस में जहां रहना है रहे असी के किसी ब्राह्मन घर में वो नहीं रहने पाएंगी पालागी का कनी क्या पेंचर आ रहे थे कहेंगे वसुधायव कुटुम कम लेकिन किसी विदेशी को अपने गली मुहले में पैर धरने नहीं देंगे अब भला सूचिए अथिती दुनिया के कोने कोने से यहां आ रहे हैं हॉलेंड से फ्रांस से जर्मनी जपान से किसी को तबला सीखना है किसी को पखावत सीखना है किसी को सितार सीखना है तो किसी को धुरूपत कोई संस्क्रिश सीखना चाता है कोई हिंदी सीखना चाता है अब ये सभी आएंगे, तो कहीं न कहीं रहेंगे ना आएं, अब इनकी मदद के लिए आगे ना आएं, तो लूट लें सब साले पंडे मला रिक्षा वाले गाइड होटल वाले सभी, और जब हम मदद करते हैं तो ये चूतिये, हमें कहते हैं कि हम विश्व कल्यान का थंदा क सब्धर करेंगे akan के ब्रांब प्रांडी में भेथ करेंगे लिकिन कहेंगे कि प्राणियों में सद भाव ना। कन्यी गुरू, आपने मुलुक मुलुक के अंग्रेज, अंग्रेजिन का नाम लिया पर ये अमेरिका और इंग्लेंड को छोड़ दिया अरे नाम मतलब भोसडी वाला का वो तो बड़े हरामी है जो जब भी यहां आते हैं क्लाक्स दी ताज दी पैरिस में रुखते हैं दू चार दिन गाड़ी में घुमते हैं हवाई इड़े से साले लोड़ जाते हैं और जो अंग्रेज अंग्रेजिन घाट पर कंजी कुर्टा लूंगी में यहां वहां घूम रहे हैं खुर्टाद पर चाय पी रहे हैं वे कौन हैं मनी और मशीन से उकताए हुए भागे हुए लोग जो बेकारी भत्ते के एक हजार डॉलर के मनी ओडर का इंतिजार करते हैं वे मनी और मशीन से भागे हुए लोग ने देखिए तुमने असी घाट पर घूमने वाले अंग्रेजिनों की उमर तीस पैतिस इंडियन कल्चर, इंडियन म्यूजिक, इंडियन डांस, इंडियन देवी देवता, तंत्र, मंत्र, साधना, योग सब इनके शौक भी हैं और मजबूरी भी असी पर रहने वालों के लिए सौ डॉलर कम नहीं होते हैं महिने के जैसे चाहे रह लो, जहां चाहो खालो, जहां चाहो सो जाओ, हजार डॉलर का मतलब यहां पर अमीर पर उनके यहां, क्या इतने में सम्मान के साथ जीना मुम्किन है वहां लेकिन यहां उनके सेवा हो रही है, सम्मान हो रहा है, सिर्फ इस लिए कि वे आपको पैसा दे रहे हैं, डॉलर दे रहे हैं, असी पर रहने वाले अंग्रेज, अपने घर, समाज, देश का उसी तरह कच्छा हैं, जिस तरह हमारे समाज में घरीब, ए गया गुरू, जान ले लो, जहान ले लो, धरम ले लो, इमान ले लो, दुकान ले लो, मकान ले लो, पर चाटो मत, हमने तो पहले ही कहा था चहां हर घर में शिव जी का मंदिर है वहां अंग्रेज को कौन भुषने देगा पर आप चाह रहेते कि बावनों कहीं कल्याणों अवे तुम्हारी कोठरी है क्या कूड़ा और विदेशियों के आने से मलाई कौन काट रहा है तुम लोग हम तो चार हैं कि किसी एक अंग्रेश को बावन ठाकुर के घर में भुषा दे तो फिर रास्ता असार अरे कन्नी गुरू की बात रख लो यार दे दो एक कोठरी देंगे पर रेट हर दिन का लगेगा ग्या बेंग गेस्ट मंजूर है तो एक कोठरी खाली कर देंगे simply living high thinking message of visas आहा है रख देरो अटाईस टॉइलेट हलो हलो इसनाइस अटावी यह लोग इन लो कोमिशन तो ठीक है पैतरीन को स्टुजन्ट वीजा कसे मिलेगा वाव हम पर जोड़ दो गुरू हिंदी के एक प्रोफेसर की हम दाड़ी बनाते हैं तीन दिन में एक बार उसी को हम चांपते हैं नहीं तो फर्जी शादी करवा देंगे किसी विरोजगार बनार्शी से राष्ट भाषा के विकास में बहुत योगदान दे रहे हो निज भाषा के उन्नती अहें सब उन्नती को मूल हम तो यहीं सीखें गुरू देव जब अंग्रेजन राष्ट भाषा को नहीं जानेगी तो भारत को कैसे जानेगी अब यहीं होना है अंग्रेज हिंदी पढ़ें पर उसे हिंदी ही पढ़ने देना, दूसरा कुछ ना पढ़ा देना कैसी है तुमारी पेंगे स्राम देई का बताई बहिनी, वो भोसडी की मजा ले रही और हम सजा भुगत रहें नौकरानी बना के रख दिया हमें कभी लाओ, कभी उलाओ, कभी खिलाओ, कभी उपिलाओ जैसे ये घर नहीं, होटल है होटल और लगी रहते हैं नवगा के पीछे-पीछे पर रहा हूं, जब देखो उसको उसमें गुसा रहता है अरे, तो अपने पती से कहो अरे, दोनों एक साथ हकते-मूते हैं तीनों साथ साच चरस गांजा करते हैं है, रामदे, तुम्हारे वो लंगोट के तो पक्के हैं न अब लंगोट के पक्का होने से कह होता है जब कोई खुदा ही अपना लहंगा उठाए, जहां तहां घूमती भी रहे कई बार देखा आमने, उलहंगा उठाए लेती रहती है और कहती है यहां बहुत घर्मी है, कहां बनारस में अरे, दोनों तामों के बीच में, और कहां संबल के रहना बहना, अंग्रेजिन बड़ी वो होती है थोर देंगे वाटर? तेंक्यू तेंक्यू है गया रहो ताइ तुम लोग गाओ गली-गली से इटा भेजकर आयोध्या में मंदिर बनवाओंगे। भव्य विराथ इटा का बना हुआ एक भी भव्य मंदर दिखा दो। क्यों पाणे जी? मंदिर शद्धा से बनता है गया संग जी। वो तो हम देखी रहे हैं। पहले राम को पूछता कौन था सिंगल और अडवानी के सिवाद। कितने मंदिर हैं यहां राम जानकी के। राम नुमी के लावा और कहां है राम। देश रसातल में जाता है चला जाए। मगर आप अयोध्या जाएंगे। मंदिर वही बनाएंगे। तो कहां जाएं। मंदिर कहां बनाएं। रोहम या इटली। अरे छोड़िये। देश कभी आपके एजन्डे पर थाई नहीं। आपका एजन्डा है राष्ट्य स्वाभिमान और गोशन रक्षन। चुनावी मुद्दा ढूण रहे हैं आप लोग। तो वकीर सहाब फिर आप ही बताईए कि मंदिर जन्म स्थान पर नहीं बनेगा। तो कहां बनेगा। कोई प्रमान पत्र है आपके पास। कि राम लेला वहीं जन्म लिये थी जहां मंदी बनाने चाहते आप। क्यों रादेश्यां। कौन देगा प्रमान पत्र है। आप। इतिहास को कटगरे में खड़ा कर सकेंगे आप। चिरवास्तर जी। आप तो वकीर है। सच्चे सफाई मांगने की आदत है आपको। कितनी बार सच को कटगरे में खड़ा करेंगे आप। तो जो आप कहें उसे ही सच मानले। क्यों पड़े जी। नहीं, पर जो आप कहें उसे हम मानले। अरे अदालत की भी कहा मानने वाले हैं आप लोग। आस्था का फैसला अदालत कैसे करेंगी भाई। देखिए, देखिए, ये है इनका चरित्र, राश्ठीय चरित्र, देश का कबाला हो जाए, लेकिन ये लोग भी आदेगे, अरे श्रीराम घर में कलहना हो, इसके लिए आयोध्या छोड़ दिये टे, लेकिन ये जन्म स्थान नी छोड़ेंगे, अरे कैसे छोड़ने, बेहना शिला पूजन का प्रिसाद लोगी नका तू भीतर है क्या क्या हो रहे बेर क्येम? एल OUR योग शिखा रहे थे वहाँ अंगरेजं न लुखभा लशुष्य क्या हम आ प्रिस लॅजी हाँ उन vegा पता चला तो हमें मार देगा अंगरेजजन भी जिने नहीं देगी उन्हें पता में जा धर आ ऐसे सबिका उन जो हमारा और भी न मानी कि बिली कोपोइशे दो फिरेएंगा, हाई, हां रिपीज्चिंट, 추천 ब्रुचामा! कि बिल्ट च मेरे चालेजे से आँटका करता रहतीं। हाई, हाई, हाई... कि ग्राम्मनों पे बुरा ग्रह आया है भाई काशिरमुआ तो पीछे पड़ाई हुआ है मुलाइमा और ललुआ भी घास नहीं डाल रहे हैं और जब भोशडी का विपिया हर जगह से लत्याया और दुर्दुराया जा रहा था तो इसी असी भदैनी ने उसका तिलक किया था और कहा राजर्शी राजा नहीं फकीर है देश की तक्वीर है और जब ससुराद तिल्ली पहुच गया तो हमारे उसमें डंडा कर दिया पीम मंडलायों में फच गया और स्रीम बाबरी मस्जिद में और डीम इन दोनों की विवस्ता में देश भोशडी के जहां का ता है अर गेहू आर को इला एक ही भाव विक रहा है धाय और पैसे लो अब चाहे पोइला खालो चाहे गेहू खालो देश अब बाम describesी पाड़्टियों कि और देक रहा है देख़ेए वह क्या करेंगे अर्य कीमनिस पार्टियों और डोम में फटल्क एंक्या जैसे डोम-मसान पर लकडी वगएरा जुटा कर मुर्दे का इंसरार करता है उसी तरह ये कमनिस पार्टी वाले ये भी टक्टकी लगा के बैठे रहते हैं कि कब सरकार गीरे और कब ये मलाई काते हैं वकिल चाहब रज्वा की नईया तो डूब गई पर जो श्री चंद सेकर पियम बन गए तो बाटी चोखा राष्टी भोजन खोखो राष्टी खेल शुरह ताल राष्टी कारियल है और भोसोडी पियम आपिस होगा अकर बुथ्धी आ दोबाल छंडू हो गया जंता अदल बसी के आदिवासी करोगार सिवा की तयारे जैश्री राम ये का हो रहा है पाणेजी शहर बना रहा है सब हर हर महादेव की जगे जैश्री राम से गुझरा है शहर बना रहे से क्यों? पूरा देश जैश्री राम की पुकार से गुंज रहा है और गुंजना भी चाहिए आप भी अयोध्या चलने की तैयारी कर लें रादे शाम कार सेवकों को अयोध्या भेजने की विवस्ता में जुटे हैं लगता है राम का अयोध्या में रहना राम के भाग के में लिखा ही नहीं है क्या मतलब है तुमारा? अब पहले घरवाले राम को अयोध्या से बाहर किये थे अब उनकी प्रजा उन्हें बाहर करने की तैयारी कर रही है तुमने या राम चरित्र लिख रहे हो क्या? प्रजा कब राम को बाहर बेजी? अरे एक वाशर मैन के कहे राम जी सीता मैया को अयोध्या के बाहर भेज दिये थे तो क्या राम खुदधाई अयोध्या में रह गये थे? मंदिर मस्जिद की लड़ाई राम को फिर से बनवास देगी अरे और तो और जिनके उर्दय में केवल छिराम बसते थे ऐसे तुलसिदास को ये राम भक्तिया योध्या के बाहर किये थे? अरे पाना जी आप तो इतिहास जानते हैं ना? अबे बोल देख दे रहे हो बोल सुड़ी के? ना जाना है मत जाओ, खौन बलचपरी कर रहा है? पर राम कहां रहते हैं? उन्हें कहां रहना चाहिए? वो हमें न सिखाओ सुनिये महराज, गोल बच्चा यहां क्या उकाड रहे हो? अई उध्याजी क्यों नहीं चले जाते? देखो, अगर रास्ते में पकड़े गए तो बढ़िया बढ़िया पोडी, कचोडी, मिठाई, मोहन भोग मिलेगा और अगर कहीं रादेश्याम की थरकार आ गई, तो जैसे स्वतनत्ता से नानी को पेंसन मिलती है, वैसी ही पेंसन भी मिलेगी और कहीं लाठी को लिखा के टैंब बोल गए, तो सरक भी गया नहीं है हम परसो कार सेवगों का एक चत्था लिए, अयोध्या जा रहे है, दस बाराई लोगों के लिए पूरी सबजी बना दे न, यहां दान दक्षिन सीधा आठा चावल पे जी रहे हैं, और आप भंदारा खोल रहे हैं अरे क्यों जाना है यह उध्या, घर बैठी है नाम का नाम दीजे, बनाएं जिसे मंदिर बनाना है पागल भही हो क्या, जब देश के कोने कोने से लोग कार सेवा के लिए जा रहे हैं, तो हम घर कैसे बैठे रहे हैं, हो सकता है, गरिफतारी भी देनी पड़े गोली गंडासा भी चल सकता है, कर दीजे हमें विद्वा और बच्चों को अनाग खुट तो रंडवे थे ही क्या अनाब शनाब बोले जा रही हो अरे सिवारी नहीं जा रहे, उपादया नहीं जा रहे, असी के और भी लोग नहीं जा रहे, आप जरूर जाएंगे हमारे लिए आस्था का प्रश्न है, राष्ट्रिय स्वाभीमान का प्रश्न है, और उस से हम कोई समझोता नहीं कर सकते कुछ करिये महराज, नशा बढ़ रहा है, भांग से ज्यादा धर्मनीर पेच्षता का नशा है, जल्दी नहीं उतरेगा अयोध्या से क्या लाएं तुम्हारे लिए? सबको अबै देती हुई, राम और जानकी की तस्वेर सादर से पसातो सिर धरियो, पोली कारी हर शोहे भरियो, सुन से सत्य असीस हमारी, पूजी ही मन कामना तुम्हारे नारद बच्चन सदा सुची साचा, सोबर मिली ही जाही मनु राचा मन जाही राचे वन नहीं से बरसे है ची संदर सादर करुनानी धानी सजानी से भिसनी हुचान तुम्हार अल्हां पिता राचे सनस्यसा हुचानी तर्यार पिर होना क्या था? सर्यूख खूल से लाण हो उठी पर मस्जित पर भगवा लहराया चारों लाठिया और गोलियां चल रही थी पंडे जी सीना तानकर आगे बढ़ रहे थे पर भोस्री वाले ने पैर पर गोली मार दी साले का निशाना ठीक नहीं दगा अरे यार हद है अरे निशाना ठीक कैसे लगता अभी तास्टी के छाटी पर इनका मूं डलना बाकी है माले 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 कोली लगी है पैर में ये नहीं के पहले घर जाई घर में कोई रहा देखता होगा पप्पू की दुकान पे पहले जाएंगे माला जरूर पहनेंगे अब बस भी करो हम तो सिधा घर आ रहे थे उनलोगों ने हमें वहाँ रोक लिया अब हम आरे कौन नहीं चाहता कि गली महले में क्रांतिकारी हो लेकिन सब पढ़ासी के घर में चाहते हैं अपने घर में नहीं सोचिए गोली कहीं और लग देई होती तो सस्राब चैन से जीन ना देगाईगे पांडे जी भीतर आजाएं लो उम्हमुशिवाए सभीतरा बहनी अरे सभीतरा बहनी तुमने सुना की नहीं क्या अरे वो भोसरी के भाग गई कौन अरे वो कथरीन बड़ी चालबाज निकली खुद भागी तो भागी साथ में उन्हों नेकरमों को भी ले भड़ भला हो उसका जो तुमारे जगवा को नहीं ले भागी हां है लेकिन भागी कैसे नेकवासे ब्याह करके हां दस साल बड़ी थी नेकवासे अच्छा बड़ा हिसाब किताब रखती थी तुमने एक रम का का वाइन तुम भी ला हम का रखती थी अरे वो तो अकबार में छपा है हारामी को हमरी पेंगेस पर डाका डालना था अब तुम क्यों मातम कर रहा है ओ भोसडी के हां तुमारा कौन मर गया अब एक ढूनोंगे चार मिल जाएंगे तुम चार दिन में ढून देंगे तुम्हें पेंगेस पर तुम उसे बना रसना दिखाने लगना बस पर ये दोनों भोसडी के गय का गंगा जल हाथ में लीजिये इश्मार ओम केश्वाय नमहा महराज वो मिनरल वाटर से काम ने चलेगा का मिनरल वाटर चाहिए तो कहीं और जाओ भोसडी के गंगा में हमारा विश्वास अब भी अटल है पाने जी ये बताइए ये देश कब तक राम भरोसे चलता रहेगा जब तक राम के भरोसे है तब तक ही ठीक चलेगा ये लेडी फिंगर कैसे दिया? चार रूपया पाओ और ये काली फ्लावर तीन रूपया पाओ और ब्रिंजोर बैगान दिया तीन रूपय पाओ अच्छा और ऐसा करो आधा किलो टेमाटो भी दे दो हाँ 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 तो आपको क्या दूसा इत्री बैन आधा किलो लाकी और कुछ बैस आजका किस पार्टी में हो आपकी बारी अडल भिहारी पर मंदिर मस्जद मुद्दे पर तुम तो राधिशाम के कानशाब आ गायते डाक्टर साब देश जब संकट की घड़ी में हो तो इससे उसमें या उससे इसमें आजा सकनी की गुंजाइश होनी चाहिए ये गुंजाइश ही तो लोकतंद की ताकत है चलिए एक एक चाई लड़ जाए चलिए हसलो हसलो बाकी पांच साल तो रो नहीं है तुम्हाई सरकाल बन गई तो ये तो हो नहीं है तुम लोग पहले थूखते हो और फिछाटते हो और समझते हो के देश है चूपिया कल तक बोलते थे काशी और मतुरा हमारे एजंडे में नहीं है आज कहते हैं कि आयोध्या में राम मंदिर बनाएंगे कल को कहेंगे के कोड कर चैरी किसी चीज़ को नहीं बांते हैं साथ कोई दीरिमान है तुबारा सलाम मिया सलाम सलाम सब खेर्यत तो है हाँ जी बैठाओ और सुनाओ क्या हाल चाल है हाल तो आप देखी रहे हैं कहीं ऐसा तो नहीं है कि ग्रहक याने बंद हो गए हूं क्यूं ग्रहक क्यूं बंद हो जाएंगे अरी इस महलेका को ठीकाना है लाम जन्म भूमी और शीरा पूजन का तमाशा तो देखा ये तुमने कैसी बात कर रह पचास साल से अस्टी पर हमारी दुकान है आस तक ना कभी चूरी हुई ना लूट पाट गाली तक नहीं दी किसी ने हम जूट बोलते हैं जब भी दंगा होता है तुम्हाई दुकान बंद हो जाती हमने खुद देखा है वो अलग बात है वो मुहले की कारण से नहीं किसी दूसरे कारण से फैर छोड़ो यह सब अच्छेक बात बताओ इस बार वोट किसे देने का विचार है आप ही बताईए किसे दें अरे इसमें बताने की क्या बात है इस बार पूरा चुनाओ ही सेकुलर पर हो रहा है सेकुलर यानी मुसलिम वोट ना सेकुलर यानी मुसलमानों के हित पर इसाईयों के हित पर हिंदू साम प्रताइकता के दुरूप मुसलिम वोट वैंक के अलावा सेकुलर का कोई अर्थ है और पिछले पचास साल से आप जो ये हिंदू कार्ट भेडाए हुए है उसका क्या बुरा मत मानिएगा साहब, मेरी सारी जिन्दगी इसी मोहले में बीती है, इसी मोहले के बच्चों के साथ में खेला बड़ा हुआ, यहां सभी लोग जानते भी है मुझे, रोजी रूटी भी उनी से चलती है, पूरा परिभार चलता है, मैं उनसे अलग नहीं हूँ, मैं उट तुसे ही दूंगा जिसे मोहला देना चाहता है, लेकिन मैं उट दे भी दू, तब भी कोई विश्वास ने करेगा, बस, तखले भी इसी से उती है, अच्छा मिया, चलता हूँ, खुदा हाथ, खुदा हाथ, खुदा हाथ, खुदा हाथ, चलू मिया, सुनरे और आदे शाम पड़वा, ये, ये है छे दिसंबर की देन, जो मुसल्मान नहीं थे या जिन्हें अपने मुसल्मान होने का एहसास तक नहीं था, वे भी मुसल्मान हो गए, रातो रात, मामुली से मामुली, टुटही मस्जिद में भी लाउट पिकर लगया, जिस मस्जिद में कभी हुए लोगों की कितनी बड़ी तादाद है वो ये भी जानते हैं कि हम सब एक ही घराने और एक ही परिवार से तांदुक लगते हैं एक जमाने से वे भूमिहारों और ठाकरों के यहां बिना किसी भेदभाव के आते जाते थे तीस त्योहार साथ साथ मनाते थे एक ही खटिया मशिया पर बैठते थे कभी फल्क नहीं बालू पड़ता तो दुनों के बीच लेकि चीजे बदल गई राधेशाम पड़वा उस घटना के बाद चीजे बदल गई है कोई जवाब तुम्हारे पास अरे तुम लोग सुनो जगवा मल्ला को ही देखो गोबर थी उसकी कोटरी उधर ताकते हुए भी घिन आती थी और अब देखो कितने साफ सुत्रे और बच्चे महलने में हैं किसी बाबन के ऐसे बच्चे तरा तरा के बढ़िया डिजाइन वाले पैंट शेट पहनते हैं पहले रात दिन गली में लडाई जगडा और चिल्लपों मचाय रहते थे अब तो पढ़ते लिखते भी दिखाई देते हैं कलकुटिया लिया जोड़ खटा रहे हैं रंगीन टीवी देख रहे हैं और उनकी और बेटियां इतनी गंदी कि क्या आती थी और अब देखो दर्वाजे के बाहर बैटी वो तांजिस्टर सुन रही है अंग्रेजिनों की मैक्सी भेने सूपे चावल बीन रही है तो हम क्या करें किसी अंग्रेज अंग्रेजन को रख लें क्या अरे घर में रखने को कौन कह रहा है जी अंग्रेजिनों को संस्कृत ना पढ़ाना हो तो मत पढ़ाई कथा तो कह स मनुष्यों के धन की प्यास कभी नहीं बुझती तेल बनाने वाले, बिजली बेचने वाले, अब सबजी बेच रहे हैं, पानी बेच रहे हैं, पर उनकी प्यास नहीं बुझ रही, पुरी दुनिया के दौलत भी बिल जाये तब भी आदमी कहता है, और थोड़ी दिनों में सा पारात बताईब! आई ये वकिल साप, बैठिये बिपक्ष में! अरे, पब तक, चार दिन की चान्दनी, फिर अंदेरी रात! क्यों कामरेट! खंडर भाई, लाल सलाम! आप भी बैठी है स्रिवास्तो जी के साथ! हमने बिपक्षब बैठेंगे, नहीं हैं आप अप्पु क दुकान में ये सराच्ट को बंगेड़ी और बाजबाईयों गड़्डा हो गया अरे कॉमरेश सुनू जो यार घंड़ हर बच गये हैं पर तेवर देखिए सो करोड की आबादी में पांच जटकुली सीपियाई वाले पर दिखाएंगे ऐसे कि जैसे ये ना हो तो देश सी ना चले चिंदा ना कि ये थोड़ी देर में आ जाएंगे ज्यादा दिनों तक विपक्ष की राज़ डीती नहीं कर पाएंगे केनी माई माने नेक्स टाम ओन पूर्ट वेवी और केसे हो कानी पहसरी के नंकात तू अरे सभी तुरा बहिनी सभी तुरा बहिनी अरे कहा हो हम यहां है अरे जट पर क्या चोच लडा रही हो गाजाब हो गया बहिनी सुनोगी तो हैरान रह जाओगी अरे ऐसा क्या हो गया उँ अंगरेजन लाउट आई है कौन कतरीन और कौन कतरीन हां साथ में उन्हुआ भी है उँ चूतिया बाबा हो गया है बार बाबा खर्ताल बजाके आशिरवाद देता है आगे पीछे चेला चाटी बता रहा था कि अस्री में पुराना वाला खाड़ा खरीद लिया है वहां योगा अश्रम बनेगा और हूससरी बनारस पे दूसरे किताब लिख रही है अच्छा है अभी देसी ही इतियास लिखेंगे भार कि अभी बन्वाइब कि अभी बन्वाइब मापा हमें कंप्यूटर क्लास की फीस बननी है पेटे क्यों सीखना है कंप्यूटर के बिना देश नहीं चलता था क्या कहां से इतना पैसा लाएं चार फल करीद देगी तो हैसे कितनी है हमारी मंधिर जाते हैं तो पंडे पुजारी चड़ावें से निकालकर दो चार फल हमारे हाथ में रख देते हैं वही हम तुम्हें देखकर खुश हो जाते हैं जो पढ़ रही हो वही बस है हमारे लिए तबियत तो ठीक है ना आपकी हमारी तबियत को क्या हुआ हम पपु की दुकान तक टहल कर आ रहे हैं तुम खाना खाले ना आएए आए पांडे जी प्लाम प्लाम इस से पहले कि अस्य घाठ अमेरीका के मियामी का आसामी हो जाए और घाट के विदेशी और चौरा है के स्वदेशी इस देशी मौले की खाट खड़ी कर दें आईए और देखिए किस कदर घंडव गदर मचा रहे हैं ये दड़बे के गदर है आ गया गुरू कल की देखो तो क्या था सी उस था क्या क्यों पाणे जी पर जैसे ही प्राचीन पंड़ों ने काशी को धर्म और मोक्ष की नगरी घोशित किया वैसे ही देश भर के राजाओं, सामन्तों, व्यापारियों ने घाटों के किनारे किनारे अपने महल और मंदिर बनवाने शुब कर दिया अब जब मंदिर बन गए तो उनके बगल में कूठ्या भी बनवाई गई ताकि ये पंड़े पुरोहित इन मंदिरों में दिया बाती भी कर सकें और पुजा बाढ़ भी करते रहें और ये पंड़े पुरोहित अपने जजमानों के कल्यान के लिए धरम करम करते रहें अपने बच्चों को जोतिष कर्मकांड संस्क्रेट सिखाते पढ़ाते रहें न जमीन जायदात की चिंता न राशन पानी की चिंता न कपड़े लगड़े की इसमें एक बात और जोड़िये गया गुरु इनी पंडों के पूजा पाट के भरोसे वो अपनी रिया पर त्याच कोई बात करो यह कमिनिस्ट भोस्री के अपनी फिलोस्फी पेलने से बाज नहीं आते हैं खेर आजादी के पहले सब कुछ चका चक था हालत बिगड़ी जमीदारी खतम होने के बाद अरे जो अपना नहीं सभाल पा रहे थे वो पंडे पुरहितों को क्या समालते हैं सो जज जिन्देगी भर कभी ना खुद कुछ किया और ना अपने बाल बच्चों को कुछ कर ड़े अरे क्या हुआ पाने जी हम कुछ घलत कहें क्या पानी पीएंगे नहीं क्या चीपा रहे हैं एक मेहने बाद हमारी नौकरी नहीं रहेगी क्या पाडशाला को अब ऐसे अध्यापक की ज़रूरत है जो संस्कृत के साथ अंग्रेजी भी पढ़ा सकता हूँ हमें क्या है क्या है कि हम सेवा संग की धरम शाला सबालना चाहें तो हमें कुछ तनख्वा मिल सकती है साथ री क्या अब हम इसी लाइक रह गे हैं कि तीज धियात्रों के तरी कमबर और कमरों का ध्यान रखें हमारे पिता ने हमें अंग्रेजी नहीं पढ़ाई भारत की आत्मा संस्कृत साहत्य में है संस्कृत देवबानी है यही सुनते पढ़े हुए हैं हम और जीवन भल अंग्रेजी को कर्याते रहे हमारे पच्चों को भी हमने अंग्रेजी से दूर रखा और आज आप इतना हताश क्यों हो रहे हैं पनारस में सेक्डो संस्कृत की पढ़ चले हैं और विदेशी भी तो संस्कृत पढ़ रहे हैं सावित्री हम अपने पच्चों को अंग्रेजी पढ़ाएंगे हम अपने पच्चों को संस्कृत भी पढ़ाएंगे और अंग्रेजी भी बार बार बाबा की एक चेली बता रही थी कि बाबा ने योग के बलसे अमेरिका में अपने लिंग पर आठ किलो का अस्ट धातू का गलोब उठा कर दिखा दिया और मन से नीचे बालू में फेक दिया चेली में कोई और गलोब देखा होगा अरे कुछ भी कहो पर दिख्वा ने तो कमाल कर दिया इननों जो भी अस्टी पर उतरता है सीधे बारवर बाबा का पता कुछता है अरे कुरा देजी नोटेंग की देखने में बिजी है भाई हर हर महादेव कैसे हो पाद्ध्या जी हम तो अस्टी पर ही रह गए तुम तो अमरीका पहुँच गए ने को आ साहसे वसते लक्षमी साहस नहीं करोगे तो लक्षमी कहां से आएगी उपाद्ध्या जी देखिए मैं पूरे विश्व को आरे बना रहा हूं क्रिणवन्तो विश्वम आर्यम जय हो सही कह रहे हो निकवा अब तो यह सारा संसार ही हमारा कुटुम्ब है रुप्या पैसा सब संबंध जोड़ देता है पांडे जी दिखाई नहीं दे रहे अरे गए होंगे किसी जजमान की अहां यह कहीं देश राष्ट धर्म पर विचार पेल रहे होंगे और क्यां अब वेधान्त और साहित कौन पड़ता है पांडे जी बैल गाड़ी की यूकी भाषा होकर रह गई है संसार किसी तरह कर्मकान की बदोलत जिन्दा है वन्ना कबके मर गई होती है अभी तो पुराने आचार पढ़ा रहे हैं वो नहीं रहेंगे तो बताओगा तब तक आप चाहे तो एक चिठी लिख दीजिए मैं सिभारिश करूँगा आप कहीं से कुछ सहायता मिल सके क्यू चेहिए नेया डिजाइन वाला शोट पुराना है तो पुरा है क्या चरेत्र आदमी को बनाता है तो प्ड़े नहीं माबा पांड़ तुम्हारी कंप्यूटर क्लास का क्या हुआ पात में पढ़ लेंगे ट्यूशन करके पैसे जमा कर लेंगे अभी हम जिन्दा हैं कुछ करेंगे जी बाबा आओ इधर आओ अब बड़ी हो गई हो छोड़ी थी ना तो दौर कर हमारे सीने से आ लगती थी कबसे सीने नहीं रगिया तो पंडी जी मरना चाह रहे हैं क्या किसे मिलना है पंडी जी घर पे हैं सब आएंगे यौल वेट ओन घाट आल आल जॉइन यू सून आईए जूते यहां उतार दीजे हैरे तो नेकवा तो ने जी नेकवा आया है जाओ भी तै जी ने जी ने जी ने जी ने जी ने है लगी पंडी जी अरे नका तू आबैट कैसे आना हुआ घाट पर गया था सबसे मिलने आप नहीं दिखाई दिये तो सोचा घर पे ही आज तब यह ठीक नहीं है हमारे आप आप बिल्कुल न बदले पांडी जी पर तुम तो बिल्कुल बदल के हो यह खरताल बरताल बचा कर तुम क्या बेच रहे हो जैसे आक्टर तेल और साबुन क्रिकेटर, कपड़ा, लत्ता, मोटर, मोबाइल नेता देश और भुका इमान बेचता है वैसी मैं विदेश्यों को योग बेचता हूँ कबसे ये योग सीख्या हरामी कैथरीन जब इंडियन फिलोसफी सीख रही थी तब हम अंग्रेजों की भाषा उनकी जरूरते, उनके सपने और उनकी फिलोसफी सीख रहे थे हम कमपड जरूर थे पर हमने गलियों, चौराहों और घाटों पर उस तरे और कैंचियां चलाई थी अंग्रेजों के साथ चरस गांजे का धम लगाया था ये बात समझते हमें देर नहीं लगी कि दुनिया दुनिया एक बड़ा बाजार है पहले समाज में एक बाजार होता था अब बाजार में एक समाज सांस ले रहा है और कैथरीन इस बाजार को खूब समझती थी कैथरीन के साथ हमरी शिकेश चले गए वहीं थोड़ा योगासंसी का और हो गए योगाचार है अमेरिका पहुंचे तो एक बारबर हो गया बारबर बाबा सुखी हो पांडे जी आज हम सभल है क्यूंकि आज हम सुख देने वाले सादन खरीद सकते है बच्वन मैं पढ़ा था सर्वे गुणाह कांचनम आश्रियंते सारे गुण पैसे से खरीदे जा सकते है जो धर्मान है वो गुणान है जो निर्धन है वो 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 समाज का कचरा है यहां ज्यान की उपासना करने वाला भूका मरता है और पाखंड की पूजा होती है देखे मैं योग बेचता हूँ और कैथरीन दुनिया को भारत क्या है समझाती है हम पर डोस में टीवी देखने जाए भावुजी चाओ चल दी आजाना कन्णी बता रहा था कि आपने बनारस और सारनात पर किताबें लिखी है जी अब कहे थी भावी बनारस पर दूसरी किताब लिख रही है उसमें एक चाप्टर असी पर आपसे भला अचाप्टर को कौन जानता है पर बनारस के बारे में आप क्या जानती है सहोर्डर जी आकरे है मेरे पास रांडो सांदो और सान्यसियों के जिनके लिए बनारस कभी प्रसिद था पिछले कुछ शलों में ही कितना अंतर आया है उनके संक्या में बुरा ना माने तो में कैना चहूंगी की वारनासी इस डाइंग तो क्या चाहती है आप मठ और आश्रम राणों से भरे रहें सांद साक और गलियों में जहां कहां गोबर करते रहें जो धूर दाड़ी दाड़ा बढ़ाए हुए लोगों को चूटिया बना रहे हैं उनको सन्यासी समझते रहें आसे आसे डॉक्टर हल्ला नहीं नाराज क्यों हो रहे हो वो कह रही है कि बनारस मर रहा है और आप सिरह रहें किसी बनारस के लिए साथ समंदर पार से दौर लखा रहे हैं यह भूसरी क्या उरे यार कुछ तो लिहाज करो महिला है समझाओ इनको मैं जानती हुँ गालिया पाना और गालिया देना जलिल होना और जलिल खारना असी की संस्कृती है नमस्ते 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 बड़ा गंदा काम किया है तुमने सर्षी दीनमंदू बाभनों में तिवारी उट की सवारी मैभा मैतारी हैजा की विमारी कोणा की तरकारी लालाओं में पटवारी और इसी कहावत में एक नामो जोड़ लो अमरीकन नारी इनका कोई भरोसा नहीं आफ खामखा नाराज हैं अमरीका से जो 2,500 विदेशी हैं गलियों में उसमें सबसे कम अमरीकी हैं गलियों में और सबसे कम कुछ आपको पता भी है कि गलियों में क्या हो रहा है धंधा डॉलर का धंधा आपको मालूम हैं कितने मकान खरीदे गएं इस मोहले में लोकल आद्मियों के नामों से फर्जी शादियां की लई हैं वीजा एक्स्टेंशन के लिए इस योगरों में साइबर कैफे खुले हैं अपनी स्विधा और जनसंपर के लिए और इसे ही हम समझते हैं गलोबलाइजेशन वो जब तक चाहें आएं जाएं यहां पर रहें हमारी हैसेती क्या है डॉक्तर साहब पर वे कहां हमारी गोद में आकर बैठ रहे हैं हम ही भाग रहें उनके पीछे भाग नहीं रहे हैं उनकी गोदी में बैठने के लिए तड़ाप रहे हैं थोड़े दिनों बार यही कहेंगे, कि असी जरचर हो रहा है, धैर आ है, मर रहा है, इसे हमें देदे, हम इसे नया कर देंगे, एक दम चमा चम, आज असी, कल पनारस, परसो दिल्ली, नरसो पूरे देश को अपनी गोद में बठा लेंगे, यह तो बाद में पता चलेगा, कि हम किसकी गोद में बैठे हैं, चसुदा मईया की, या पूतना की, काशी हीले पटना हीले, काशी हीले पटना हीले, कलकत्ता ही लिला तोहरी, लचके जग कमरिया, सारी, दुनिया ही लिला तोहरी, लचके जग कमरिया, कनी अरे बाल अगी पानने जी खुश रहाँ पान खाएंगे नहीं बाती है कनी जी कहिए किरायधा डूंगे पाने जी वो कोई हरामी आपके दरवाजे पर बोर लगा गया है वो हम लगाए हैं हम आप लगाए हैं अरे दुनिया ग्लोबल विलेज हो रही है और हम असी को ही दुनिया समझ रहे हैं अब अगर हम परमपरा आगे नहीं बढाएंगे तो यूनिवर्सिटी तो बढा ही रही है हम गलत कह रहे हैं तो बताईए आचारे जी आचारे जी पालगी जाची कहा कहा से भास लाता है रहे है नहीं नहीं रंडियो को लांदा करनाती कुप के से किसको यहां से नहीं तो खिसनो मुवे जो़स थेंगे अचारे ज वाइफ नमस्टे बाग यहां से बूट सडेकी अचिव बलकुमांगी यू कॉन है सावितरी से सुपर कि देवी जी मादलेन है फ्रेंच है वह सड़ी कि न ठीक से इंगलिश जानती है ना हिंदी येस साथ में शब्द कोस्ट लेकर चलती है यहां का रेट तो तुम्हें पता होगा कन्यी जी गुरू आ तो गुरू यह सौधा पक्का समझू हाँ क्यों आए थी वो अंग्रेजन उस लफंगल उच्चा के साथ संस्क्रित पढ़ना चाहती है और रहेगी कहां इसी घर में यहां थूख कर चाटते शरम नहीं आते आपको कल तक आप ही घूम घूम कर महले में इन अंग्रेज अंग्रेजनों को मलेच और जानवर कह रहे थे कि साले नाते धोते नहीं है छाड़ा फिरते हैं तो कागत से पोच कर फेख देते हैं कहते थे कि नहीं और उस दूबे का मकान तो बड़ा था तो क्यों असमा सर पे उठा लिया था जब वो एक अंग्रेज को रखना चाता था वो तो बाल बच्चे वाला भी था बीवी भी थी उसके साथ तब महले के लड़के लड़किया खराब हो रहे थे धरम भरष्ट हो और तुम यहां खड़े खड़े किया तमाशा देख रहे हो चले यहां से खबर दोर जो उस अंग्रेजन को घर में घुसने भी दिया तो जीने नों देंगे हूँ एक बात पूछे हैं कहीं तुम्हें जलन तो नहीं हो रही अंग्रेजन से हो रही है न और क्यों न होगी अब भी रह गए हो किसी अउरत के काम के हमारे बाप अस्पिताल में मर ना रहे होते तो आप ही एक मरत नहीं बच्चे थे हमारे भाग में मर नहीं रहे थे हम अपने से उमर में 15 साल बड़े रंडवे से शादी के लिए तो फिर क्यों इतना परिशान हो रही हो तुम परिशान अपने लिए नहीं बच्चों के लिए हो रहे हैं और हम क्या अपने लिए कर रहे हैं देखिए कभी जगवा की अरत की साड़ी और अपनी देखो अपना कान, नाग, गला, कलाई देखो क्या मैंनी चाहता है कि तुम बड़िया बड़िया साड़ियां पहने हो गहने पहनो, बेटी काईदे से लिखे पढ़े अच्छे घर में उसकी शादी हो, अच्छा वर्म मिले ससुराल जाए, तो सास ताने ना मारे संस्क्रित लिखने पढ़ने का सुख तो तुमने भोगी लिया है अब क्या चाहती हो, बेटे भी घाट पर वैठे है आज तक आपने समझोता नहीं क्या तो आब ये सब क्या हो रोटी का चक्का जब कुछलता है न, तो सबसे पहले मुल्य से धांद कुछले जाते हैं सावित्री गरीबी सब कुछ रौन देती है हम अपनी जरूरते बढ़ाने के बज़ाए कम भी तो कर सकते हैं कौन हो तुम? और क्या कम करोगी? क्या खाओगी और क्या अपने बच्चों को खिलाओगी? अपनी कौन सी जरूरते कम करोगी? आज शाम को कन्य आ रहा है खाने पर निति यही कहती है कि अगर वो हमारा ध्यान रखता है तो हमें भी उसका ध्यान रखना चाहिए प्रेयो मंदो योगक्षे माद ब्रनीते यम ने नची केता से कहा नची केता जरूरी नहीं कि मन को अच्छा लगने वाला रास्ता सच का रास्ता हो इसलिए समझदार अच्छा लगने वाले सुख देने वाले रास्ते के बज़ए श्रह के रास्ते को सच के रास्ते को चुनता है एक अंग्रे जिन को घर में रखना हमें बिलकुल अच्छा नहीं लग रहा है आप उसे रख दीजे उपाद्या या दूबे के घर में वो चाहते भी रहे है बस पढ़ने आ जाए करें यहां चूतिया हैं हम हर मैंने अपनी जेब से पंदरा हजार रुपे उन्हें दिया करें पंदरा हजार? पंदरा हजार रुपे? जोड़ो सब एक दिन का किराया पांच सो रुपे तो तीस दिन के किते हुए? और वो मेरे हिस्से का किराया है यहां रहेगी तो किस के हुए? दो सो नहीं देट सो रुपे प्रती घंटा के हिसाब से यूशिन के भी जोड़ लो कितने हुए? साड़े चार हजार साड़े चार हजार में पांच सो कर्णी के निकाल दो और उसमें पंदरा हजार के राय के जोड़ लो तो कितने हुए? उनीस हजार और तुम चाहती हो कि हम सिर्फ चार हजार पने पास रखें और पंदरा हजार उपादिया ये दूबे को दे दे हमसे बड़ा चूतिया और कोई होगा दुनिया में एक बात और जान लो जरूरी नहीं कि वो छे में नहीं रहे यदि वो खुश हो गई हमारे तुमारे विवार से तो साल डेट साल के लिए भी उठा सकती है कोटरी और वो चली भी गई तो सीजन में हजार डेट हजार रुपया भी किराय मिल सकता है हर दिन के हसाब से बोल रहा था करनी है लेकिन कोटरी है कहाँ दो ही तो कोटरी है तो फिर वो रहेगी कहाँ छत पर छत पर तो क्या आंगान और बैठक से होकर रहेगी जाएगी और छत पर है क्या जहां रहेगी तुम चिंता मत करो, मैंने कन्नी से भाद कर ली है, तीन महने का अडवांस लेंगे और महने भर में कोट्री तियार करवा लेंगे अरे कोट्री तो तियार करवा लोगे लेकिन उसके आने जाने का क्या करोगे? तुम तो बड़ी अजहेल ओरतो, ना चैन से जियोगी, ना रहने दोगी जैशिर्राम अरे आओ भई कन्ही, आओ पालगी चाच्चाप, पालगी चाची अब जाए सवागिलो लड़ू चड़ाए संगट मुचा ननमान जी को और कल सुबा हीटा सिमेंट बालो गिरवा दिजी और खाम शुरू करवा दिजी कोठ्री का कल शाम को एडवांस दे रहा हूँ तुम्हारा ऐसान कभी नहीं भूलूंगा करनी पर उसे कह देना के बहुत जल न मजाए हमने पंचांग देख लिया है दिश्या मुहरत सब समझ लिया है छट पर जो कोठ्री बनाएंगे उसका महर पूरप की और होगा गंगा की और तीनों तरफ खिड़कियां जहां से देखो वहां से बनारस दिखाई देख कोशी यही करेंगे कि महने भर में तैयार हो जाए कोठ्री महीना साथ आठ दिन के काम के लिए महीना साथ आठ दिन में अटाच लेटरी बातरूम के साथ कोठ्री कैसे बनेगी करनी हम आपको बताते हैं देखिए इस कोठ्री में तो कुछ करना नहीं है बनी बनाई बस एक लेटरी बातरूम अटाच कर देना यह जो बगल वाली छोटी कोटी है उसमें न लगवा दीजिए होरा लगवा दीजिए अंग्रिजी स्टाइल का कमला लगवा दीजिए तॉल्या हुल्या टांगने के लिए टॉल रोड लगवा दीजिए शिवर लाइन तो बाहर से गई है बस उसमें कनेट करवा दीजिए अब कितने दिन लगेंगे इसमें कैसी बात कर रहे हो करनी ये कोठोरी नहीं महादेव जी का घर है हम यहाँ पूजा करते हैं रोज गली से गुजरना वाले भी जल चड़ाते हैं फूल माला चड़ाते हैं अरे पाले जी शिव जी कोई राम लला तो है नहीं कि जहां थे वहीं रहेंगे टस से मस नहीं होंगे अरे वो ठेरे खुमंतू देवता अपने मन के राजा साथ में नंदी है कभी कैलाश पर तो कभी काशी में हाच कोठरी में तो कल चट पर जा वैठे आप क्या कर लेंगे उनका अगर हम गलत हैं तो कहें ए गणिया कान खोल के सुन लो हमारी बात काशी के हर घर के बाबा है महादेव घर के मुखिया वो जहां चाहेंगे वहां रहेंगे उसके लिए तुमसे नहीं पूछेंगे अरे चच्ची अरे हम आप ही का भला सोच रहे हैं ज़रा सोची बेट टी, मॉनिंग टी, आफ्टून टी, इवनिंग टी ब्रेकफास, लांच, डिनर नजाने कितनी ज़रूरते हैं अरे कितनी बार आप सीड़ी उपर निचे चड़ेंगे अब आप यही करेंगे क्या वो सब हम कर लेंगे, साला कुछ हम कर लेंगे ये हमारी जिम्मेदारी है पांडे जी मैं कुछ कहना ने चाहता था अपनी जुबान से लेकिन सुनी अब आप यह आप देख रहें गंगा की और खुलने वाली खिड़की मादलेन रोजाना पांच सो रुपिया इसी खिड़की का दे रही है ना क्या आपके कोठरी के ना ही आपके डाल रोटी के बस उसकी इतनी इच्छा है कि कमरे के साथ अटाश लेटरिन बातरूम हो तो आपको क्या परिशानी है उस कोठरी को टॉइलेट बनवाने में फैर आप ब्रामन मैं ब्रामन मेरा गोत्र आप से उचा ही है सांडिल गोत्र आप विद्वान है वेद्शास्त्र सब पढ़ है जरा सूची महादेव जी के बगल के कमरे में कोई विधर्मी रहे तो क्या उनको बरदाश होगा अरे वो खुदी वहाँ से भाग खड़े हूँ खैर मेरा धरम था कि आपके भले की बात करूँ अब आप जाने आपका काम चाहिए सूची मैं आऊँगा कल माद लेन के साथ शाम को तीन महने के अडवान्स के साथ जय श्री राम सावित्री तुम चिंता मत करो मुँ करनी का कमिशन बढ़ा देना सावित्री माद लेन के लिए निम्बू की चाय बना देना सावित्री माद लेन के लिए पानी तो गरम करतो सावित्री माद लेन ना रही है पटाबर जाड़ू पोचा कर लो सावित्री माद लेन क्यूशन से उठ रही है चाय पिएगी माद लेन कल सारनाथ गई थी आज राम नगर जाएगी लांच थोड़ा पहले करेगी माद लोज रोज वही रोटी वही दाल वही सबजी वही भाथ नहीं यार सावित्री कभी चेज भी होना चाहिए कुछ स्पेशल गुड़ नाइट को संस्क्रित में कहेंगे शुब रातरी शुब रातरी जरा विस्तर विस्तर देख लेना चादर गंधी होगी हो तो पदल देना कैसी है तुमारी पेइंगेश अपना आंगया जांगया खुदी दोती है कि तुम दोती हो भाग यह से बोचरी की अरा गया देखो तुक्षरा अंग्री जन को घर में घुसने नहीं दोंगी अबे धरम नाज कहां अबे गठे, सुवर, उल्लू के पठे फेपाणे निकल बाहर कोठरी से तुमती, मैंने बहुत परदास किया रहे जहां तुने मुझे रखा है वो मंदीर है या माचिस हिमाले के उचायों के रहने वाला मैं फुले आकास में जहां साफ हवा है ठंडी ठंडी वयार और तुने साले मुझे यहां बिठा रखा है जमीन पर नाली के पास जिसमें गूमुद बहता है तेरी मजाल कैसे हुई मुझे टीपाटीपी में बंद करने की दम खुटता है मेरा उस काल कोठरी में अगर अपनी खैर चाहता है तो ले चल मुझे अभी इसी छण छट पर खुले आकाश में जहां धूप है बारिश है सूर्य है, चंद्र है, तारे है और नक्षत्र है उठ और ले चल इसी छण पाबा, इम्मद में ही बढ़ रही है हमारी लोग क्या कहेंगे तु मेरी सुनेगा आकी लोगों की देख रहा है यह तिसरी आख पाबा, ड़न इसलिए लग रहा है कि वो एक अंग्रेजन है तुने वेद पढ़ा पुराण पढ़ा सब पढ़ा पर मुर्ग का मुर्ग ही रहे गया मैंने प्राणियों की स्रिष्टी की हिंदूों की, सायों की, मुसल्मानों की नहीं यह तुने बनाए है जा समझा मोहले कुँ अबट बले चल चल पाणजी पाणजी अरे पाणजी का हो रहा है माराज यह इट, बालू, सीमेटी सब का है क्या बताए हो पादिया जी कल राज शिवची हमारे सपने में आए गुस्से में थे कहरे दया कूठरी में हमारा दम घुटता है हमें जट पर खुली आकाश मिले चलो चांग खुली हवा है चांद है, तारे है, सुरिय है अरे तो चमतकार हो गया पाणे जी शिवची हमको कितने दिन से कह रहे हैं अरे तू मनश्यों के रहने की चंता कर मैं तो कहीं भी रह लूँगा पर हम तो आपके डर के मारे कुछ बता नहीं रहे थे ना अब शिवची ने आपको आदेश दे दिया, चलिया हो गया वैसला अरे तिवारी, सुकर, चत्रवादी अरे चमतकार, वाहे चमतकार हर हर महादेव पांडे जी पांडे जी, गजब हो गया मैनों से हमें शिवची कह रहा है कि चौबे हमें किसी प्योड के निचे बठाओ, यहां बहुत बू आती है पर हम मानी नहीं रहे थे लेकिन अब प्रायस्चित के लिए आज ही हम अखंड हरी की तन रख रहे हैं जरूर आईएगा आशर पांडे जी आशर दो दिन पहले ही शिवची हमें सपने में कह रहे थे कि अबेत्य वारी हमें घाट पर कहीं कंगा के नस्दीक बिठाओ पर हम सपने पर कैसे यकीन करते हैं पर अब हम क्या कहें इसलिए कल ही हम राम चरित्र मानस का अखंड पाठ रखेंगे और शिप जी को उठाएंगे पर साद लेने जरूर आईएगा जैराम जी की हर हर महादेव किसी को कोई सपना नहीं आया पर कल सुबे तक पूरा असी सपना देख चुका होगा जाएए रोकिये उन्हें वरना हर घर से हमारे बाबा बेघर होंगे सावित्री पंडे जी शिवलिंग हटाते वक्त तूट गया है पाने जी अब यह चलो हटाओ नहीं अरे पाने जी आपने पंचांग देखा क्या कल सौभाग ये योग है हम तो सोच रहे हैं कली गाजे बाजे के साथ शिव जी को चौराहे पर बैठा देंगे आपने कौन सा महरुत निकाला है अब आद क्या है वारे शिव जी हटाते हैं वक्त तूट गये ते दर ने ना ते भाई क्या कर रहे हो या जाओ जाके अपना काम करो न अरे पाने जी अब दुखी हो रहे हैं खुशियां मनाईए खुशियां शिव जी कृपा कर रहे हैं आप पर वे स्वयम आपके घर से जा रहे हैं आप तो गाजे बाजे के साथ उन्हें भेजने की तयारी करिए और मित्रों को बुलाईए फिर भंडारा करिए उत्सब मनाईए और चड़ाईए फिर एक कोट्री उपर मना करके राय पर उपात्या जी पांडे जी चलिए धर्म संसत बैठी है सभी को बुलाया है अरहे बाजे बाजे तिवारी क्या बात हो बाध्या अरे जल्दी चलो वहाँ धर्म संसत बैठ रही है जो धर्मनात पणवा पलट गया ना तो मौका गया हाथ से समझो के नहीं चलो हम असी की हीट से हीट बजा देंगे पर एक भी मूर्ती खिसकने नहीं देंगे हम कैसे मालने शिवजी सपने में आए अरे ये क्या बात हुई शिवजी सपने में क्यो नहीं आ सकते क्या सबू थे आपके पास कि शिवजी ने सपने में आदेश जिया अरे अब सपने का सार्टिफिकेट कोई कहां से लाए ये तो वही बात हुई कि रामलला के जन का सार्टिफिकेट लाओ क्यों दिवारी असी को आयोध्या बनाना चाहते हैं आप लोग और बनाना ही चाहते हैं तो सुनिए आप लोग क्या था काशी महाशमशान अरे आप लोग पारे जी को भी कुछ बोलने देंगे की नए आप क्या कहना चाहते हैं बच्पन से हमने यही सुना है कि वह कनकन में बसा है अब उसके कनकन में बसने का सर्टिफिकेट हम कहां से लाएं बताइए वो हवा में हैं, आग में हैं, पानी में हैं अब आग में पानी में होने का सर्टिफिकेट कहां से लाएं भाई हैं बाते न बनाएए पाने जी और सीधी तरह जवाब दीजे आपकी हिम्मत कैसे हुए शियू जी को उठाने की खबरदार अगर किसी ने पाने जी के खिलाफ एक शब्दी कहा तो अरे हर दिन खाट पर रोज सुबह सैकड़ो लोग महादेव की मूर्ती बनाते हैं गंगा की माटी से पार्थिव महादेव उसकी पूजा करते हैं उसके बाद उसको गंगा जी में बहा देते हैं उससे किसी नाज तक सार्टिफिकेट मांगा है क्या अरे ये हमरे और शिव जी के बीच की बात है आप लोग कहां से बीच में आ गए सब ना हम देखें आप लोग तो नहीं देखें न काशी का कंकर कंकर शिव शंकर काशी महादेव को छोड़ कर कुछ है क्या अब इसका प्रमापत्र कहां से लाएं सर्वखलदम ब्रह्म अरे पूरे ब्रह्मान में जो कुछ है वो शिवी तो है अब कौन भुज़ुरी का उसका प्रमापत्र ले कि आएगा हर हर महादेव हर हर महादेव हाल अखाले! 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 की पोगो भी आगए, इस समय करता है, एँक विए उन्हार, म्याओे की बुश्टार्ण से ठेलुटा का बूटुटा को प्यादिए, शार्णों कि शावा या इती कि भी तो, इती कि यानिनननननु घ्क कि और आ्दी नार्ण। डाँ जने टुक ए राँ पुर्णा डाँ टार। राँ लाँ लाँ बहुत अील नाड इस पूले लगपाना ह। अजय के पास बाल गोविन मिश्रा के निवास पर अखंड हरी करतन और प्रसाद के लिए असी महला वासी सा परिवार अमंत्रित हैं आईये आईये जरूर आईये जाये श्रीण राधे शाम देख रहे हो असी के पंडों का पाखंड अब बताओ इन पंडे पुरोहुतों का पुटला कौन जलाएगा हम जलाएंगे और उनकी अर्थी भी निकालेंगे पर आप खुशिया मनाईएगा क्योंकि आजसी ढह गया जो किसी से नहीं हारा वो अज जिंदगी से हार गया अरे भोशडी के एस पी मुश्राब अजसी का कासी की आत्मा का अपरेल हो गया अब कौन सी फ्रोती दे उसे छुडाओगे दुनिया के बाजार में खड़ा तुमारा असी बिक्रा है खुशिया मनाओ है पापो सबको अमारी तरब से असी की तेरे की चाहे पिलाओ काना का लीजी कि अवे खुड़ के सुए खुड़ान या का अवे खुड़ागा, इसका अवे खुड़ाओ दिए झाटली अवे श्रुभाओं अवे क्याओ खुड़ाओई जिए वह कि एर ने खुड़ादमाट अवे तकी बाठत खुड़ादी पान्टी जी कुब कि शितम के मुना करो ते पापक हो का आदमी क्या पाप नहीं करता यही पढ़ाया हमने और चार दिन अपने ड़र से नहीं लड़ पाए हम क्या हमसे क्या हो गया सावित्री जो आदर सदियों तक हमलों से हथे आना से बदली हवाओं से नहीं हारे वो आज छोड़ी छोड़ी जुरूरूत से लालच से चद्रूपयों से हार रहे है यह क्या हो रहा है, हम अपने ही मंदिर, अपने ही मस्जद, अपने हार्दों से तोड़ रहे हैं, हमने अपने ही बाबा को अपने घर से निकाल दी, जैसे एक आशी में अपने बुड़े माबाब को जोड़कर भाग जाता है, उसे हमने अपने बाबा से दुखा किया, एक बात कहे हमने कभी कुछ पाने के लिए रामचरित मानस का पाट नहीं किया हमें तो मानस में जिंदगी से लड़ने की ताकत मिलती है इसलिए हम उसे बार बार पढ़ते हैं हमने कभी रामचरित से प्रात्न नहीं कि कि दुखों से, मुसीबतों से हमारी रक्षा करना पर हाँ, हमने हमेशा उनसे ये कहा कि दुखों से, मुसीबतों से लड़ने की हमे शक्ती देना देखना पांडीजी, हमेश संकत से भी लड़ेंगे हमेशा पांडीजी ये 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 येशा नहीं झाल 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 हम भी दो पुकी हुआ जाय हुआ घाय हाँ जादे जादे लादे सावीत भी देखा हम कहला है जिन्दगी अपना रास्ता ठूंड ही लेती है पांडे जी थोड़ा चंदन मिलेगा जितना चहीं लेव भई सब महादेव का है पांडे जी और बहरूपिया अब साथी सावित्री और मादले नब सक्खियां मादले अब पांडे परिवार का हिस्सा है कन्नी गुरू अस्ती को अमेरिका बनाने में देश के बड़े बड़े गुरुओं का साथ दे रहा है जिन के लिए देश और विश्व बाजार है और लोग तंस्यों बाबा का योगा श्रम और योगा चैनल चल रहा है बदल रहे मुल्यों के इस दौर में पांडे परिवार जो सच है शिव है, सुन्दर है उसे बचाए रहने की दोशिश में नानारत नबे भूशितम रिगमदा मोदाम कितम चंदनम करे लुश है । झाल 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 झाल